एक दिसंबर विश्व एड्स दिवस पर खरगोन जिला चिकित्सालय में एड्स दिवस मनाया गया। साथ ही विधिक साक्षरता दिवस का भी आयोजन किया गया। आयोजन में जिला चिकित्सालय के चिकित्सकों ने HIV के लक्षण व उनसे बचने के सुझाव भी दिए। आइए हम आपको मिलवाते हैं जिला HIV काउंसलर से। एक दिसंबर को प्रतिवर्ष विश्व एड्स दिवस मनाया जाता है और इस दिन एड्स के प्रति जागरूकता को लेकर जिला स्तर पर अनेकों कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं। इसी सिलसिले में शनिवार को जिला चिकित्सालय खरगोन में विश्व एड्स दिवस पर एक संक्षिप्त कार्यशाला का आयोजन किया गया। साथ ही यहाँ विधिक साक्षरता शिविर का भी आयोजन किया गया, जिसके माध्यम से ऐसे रोगियों के लिए कानूनी प्रावधानों के बारे में भी बताया गया। इस अवसर पर कलेक्टर श्री शशिभूषण सिंह ने कहा कि जिला स्तर सहित ब्लॉक स्तर पर भी एड्स परीक्षण और इलाज की व्यवस्थाएँ सुनिश्चित की जा रही है। शासन स्तर पर इसके लिए कई प्रयास किए गए और इसके कारणों व बचाव पर भी कार्य किया गया। धीरे धीरे लोगों में जागरूकता आई। आज भी ऐसे कार्यक्रमों के माध्यम से लोगों को जागरूक किया जा रहा है। साथ ही एड्स से पीड़ित गर्भवती माता को होने वाले बच्चों को बचाने के लिए प्रयास बहुत ही सार्थक परिणाम दे सकते हैं। स्वास्थ्य सबका अधिकार है और आज की जरूरत भी है। कार्यक्रम में जिला कलेक्टर शशिभूषण सिंह सहित अन्य अधिकारी एवं विद्यार्थी उपस्थित रहे।
विश्व एड्स दिवस पर आज खरगोन जिला अस्पताल में इस दिवस पर एक कार्यक्रम रखा गया था, जिसमें माननीय कलेक्टर महोदय और काफ़ी सारे अतिथि मौजूद थे, जहां इस कार्यक्रम का उद्देश्य था कि एड्स को लेके जनता के बीच में जागरूकता लेकर आएँ। इसी सिलसिले में आज हम एड्स के सलाहकार चौहान सर से बात करेंगे, जो हमें सारी जानकारी बताएंगे कि एड्स का जो संक्रमण है किस तरह फैलता है और इसके बचाव के लिए क्या-क्या किया जा सकता है। अगर किसी मरीज को या वो एड्स का मरीज़ है तो उससे छुआछूत ना करना और उससे परहेज ना करना, ये सारी चीज़ें हम जानेंगे, क्योंकि कई बार यही होता है कि एड्स के मरीज़ के साथ में लोग परहेज करना शुरू कर देते हैं, उनके साथ उठना बैठना बंद कर देते हैं। हालांकि ये गलत है और इस पर कानूनी कार्रवाई का प्रावधान भी अब बन चुका है चूँकि। तो आइए हम बात करते हैं खरगोन जिला अस्पताल के जो डिस्ट्रिक्ट काउंसलर हैं, जो इस तरह की चीज़ों पर काउंसलिंग करते हैं और उन मरीजों से बातचीत करते हैं। आइए जानते हैं हम क्या कुछ चीज़ें रहेगी और इनके बचाव के लिए और उन मरीजों के लिए क्या अच्छी बातें हैं।
देखो, एच आई वी एड्स की संभावना बढ़ नहीं रही है, लेकिन अवेयरनेस हो रहा है। जितना जितना अवेयरनेस बढ़ता जा रहा है, टेस्टिंग बढ़ रही है और टेस्टिंग बढ़ रही है तो केस सामने आ रहे हैं। ये तो <clears throat> आ, हमारी जो टेस्टिंग बढ़ रही है और केस सामने आ रहे हैं, सामने आ रहे हैं तो हम उसका इलाज कर पा रहे हैं।
अभी तक खरगोन शहर में या पूरे खरगोन ज़िले भर में कितने मरीज़ जो कि आज खरगोन के जिला अस्पताल में इस बीमारी से, संक्रमित बीमारी से इलाज करवा रहे हैं और आपके पास आते हैं?
अपने पास जो इलाज चल रहा है वो 493 मतलब चार सौ तिरानवे लोगों का इलाज चल रहा है यहाँ पर, वो कंटिन्यू ऑन ART है ये वो। तो उन लोगों का हम प्रॉपर तरीके से इलाज कर रहे हैं और समय समय से वो लोग आकर के अपना ट्रीटमेंट ले रहे हैं।
चूँकि आप एड्स जो बीमारी है उसके काउंसलर भी हैं, तो किस तरह के मरीज़ आपके पास आते हैं और आप किस तरह उनको काउंसलिंग करते हैं उनकी?
देखो, मरीज़ जो है वो हर किस्म का आता है, क्योंकि हमारा जो डिस्ट्रिक्ट ऐसा है कि एक जैसे या एक एक लाइन के मरीज़ नहीं है, मिक्स मरीज़ आ रहे हैं हमारे यहाँ। कोई पलायन वाले भी आ रहे हैं कुछ, तो कुछ ड्राइवर भी आएँगे, तो कुछ मजदूर लोग भी आ रहे हैं, तो कुछ जो है व्यापार किस्म के लोग भी आते हैं। तो कुल मिलाकर के मिक्स लोग आ रहे हैं। आ, इनको क्या है कि आ, जो वेल एजुकेटेड, कोई एजुकेटेड व्यक्ति है या मतलब थोड़ा शिक्षित व्यक्ति है तो उनको काउंसलिंग करने में इतनी दिक्कत नहीं आती है। लेकिन जो अगर कोई कम पढ़ा लिखा व्यक्ति है तो उसको काउंसलिंग, और फिर एक एज फैक्टर इसमें काम करता है, एज फैक्टर इसमें काम करता है कि यदि यंग व्यक्ति है तो उसको काउंसलिंग करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है। हालाँकि हम लोग उस उसके मेंटल स्टेटस के हिसाब से उसकी काउंसलिंग करके और उसको नॉर्मल कर देते हैं हम लोग।
किस क्षेत्र के सबसे ज़्यादा मरीज एड्स से संक्रमित होते हैं? मजदूर वर्ग या फिर जो ऑफिशियली लोग होते हैं, या किस तरह के जो लोग होते हैं जो ज़्यादातर इस एड्स के से संक्रमित होते हैं?
आ, देखो, ये जो है मजदूर वर्ग जो होता है, मजदूर वर्ग जो होता है जो कि माइग्रेंट होता है, तो माइग्रेंट वाले मजदूर भी आते हैं। दूसरा जो है ट्रांसपोर्ट में जो काम करते हैं या जो ड्राइवर या ड्राइवर वगैरह लंबे रूट पे जो काम चलते हैं, या दो महीने में तीन महीने में आ रहे हैं घर पे, तो उन लोगों में हाँ ये चीज़ है।
देखा जाए किन किन कारणों से HIV फैलता है?
देखो, HIV फैलने के चार कारण हैं। सबसे पहला कारण है असुरक्षित यौन संबंध, दूसरा कारण है इन्फेक्टेड HIV से इन्फेक्टेड नीडल या सिरिंज, और तीसरा कारण है गर्भवती माँ से उसके बच्चे को, यदि माँ HIV से इन्फेक्टेड है तो, और चौथा कारण है यदि किसी इन्फेक्टेड व्यक्ति का ब्लड ट्रांसफ्यूज़ हो जाता है, तो ट्रांसफ्यूजन हो जाता कर देते हैं या किसी को चढ़ा देते हैं, तो ये चार कारण इसके हैं।
जैसे ब्लड का आपने बताया कि अगर किसी व्यक्ति को ब्लड और उसने ब्लड डोनेट किया, तो इसके लिए आप किस तरह की कितनी जांचें होती है जो HIV से संक्रमित होते हैं?
देखो, इसके लिए <clears throat> ब्लड डोनेशन के लिए तो जो मेन मेन जांचें होती है, जैसे मलेरिया हुआ, एच बी एस जी मतलब पीलिया हुआ और एच I we भी, तो ये कुछ जांचें जो हैं वो कंपलसरी हैं, वो वहाँ पर होती ही होती है। अगर ऐसी कंडीशन में यदि कोई संदिग्ध व्यक्ति है या कोई शक भी होता है कि यार इस टाइप का कुछ आ रहा है, तो फिर उसे आई सी टी सी में रेफ़र करके और हम लोग उसको कंफर्म करते हैं।
तो जो HIV के जो मरीज़ होते हैं तो ये जैसे उनको पता चलता है तो उनकी स्टार्टिंग स्टेज क्या होती है, उनको किस तरह की प्रॉब्लम शुरू हो जाती है जब उनको HIV की जो शुरुआत होती है शरीर में?
HIV मतलब आप लक्षण जानना चाह रहे हैं उसके?
बिल्कुल, उसके क्या लक्षण होते हैं, शुरुआती लक्षण उसके क्या होते हैं?
हाँ हाँ। शुरुआती लक्षण क्या है कि वैसे तो HIV बिना टेस्ट किए पकड़ में नहीं आता है, आ, लेकिन उसके जो लक्षण होते हैं वो ये है कि यदि उसको लंबे समय तक बुखार आ रहा है या ट्यूबरक्लोसिस से वो ठीक नहीं हो रहा है तो या कोई त, कोई भी की समस्या है उसकी, वो जो ट्रीटमेंट ले रहा है चले जा रही है लेकिन वापस आ रहा है, हाँ, या फिर हड्डी बुखार कंटिन्यू बना रहता है, तो ये उसके लक्षण हैं।
बिल्कुल, लेकिन उसका इलाज नहीं वापस आया। अच्छा,
हाँ, अगर इस टाइप के कोई लक्षण है तो फिर वो संभावना बनती है कि शायद HIV हो और HIV टेस्ट करवाना चाहिए।
संभावनाएं बन सकती है, HIV टेस्ट करवाना है।
हाँ हाँ।
तो आगे जैसे स्टार्टिंग ये है कि उसको लंबे समय से बुखार आना और हड्डी बुखार आना और कई सारे, तो आगे जैसे कैसे बढ़ती जाती है आगे ये प्रॉब्लम और व्यक्ति की लास्ट स्टेज तक बढ़ता है ये?
नहीं, अगर डिटेक्ट हो जाता है और ART start हो जाती है तो वो रिड्यूस हो जाती है, कम हो जाती है। अगर आ, वो डिटेक्ट नहीं, मतलब टेस्ट उसका नहीं हो पा रहा है और उसका इलाज चल रहा है लेकिन जिस चीज़ का नहीं चल रहा है, जिस चीज़ की आवश्यक आवश्यकता है या जो बीमारी है उसको, वो अगर पकड़ में नहीं आ रही है, मतलब मान लीजिए अगर किसी को HIV है और हम उसका ट्रीटमेंट चलाते रहेंगे तो उसका इम्यून सिस्टम वैसे ही डाउन होता रहता है तो वो रिकवर नहीं कर पाता है, और जैसे उसका ART start हो जाता है तो वो रिकवर होना चालू हो जाता है, तो मरीज ठीक हो जाता है उसमें। हाँ,
मतलब अभी तक कितनी संभावना बनी जो मरीज एड्स का ट्रीटमेंट ले रहे हैं और अभी स्वस्थ हैं और काफ़ी अच्छी अपनी ज़िंदगी जी रहे हैं वो?
हमारे पास जो हमने बताया कि 493 के लगभग हैं, इतने हमारे पास ऑन ART ले रहे हैं, ट्रीटमेंट चल रही है। तो जो रेगुलर ले रहे हैं आ, बिना दवाई गोली छोड़े, तो सारे लोग व्यवस्थित हैं और स्वस्थ हैं और बाकायदा अपना काम धंधा कर रहे हैं। और जैसे ही ट्रीटमेंट चालू होता है तो एक महीने के अंदर वो अपना एकदम से रिकवर होना चालू हो जाते हैं।
समय समय पे आपसे आके वो सलाह भी लेते होंगे, जानकारी भी, और उनका टेस्ट भी करवाते होंगे कितना परसेंटेज है कितना नहीं।
हाँ, वो हर महीने आते हैं अपनी ट्रीटमेंट लेने के लिए। तो उस समय हमें लगता है कि यदि कोई डाउन हो रहा है तो उसका फिर हम लोग सी डी फोर टेस्ट करते हैं। फिर हर हर बुधवार सी डी फोर टेस्ट करते हैं, तो उनको छः महीने में एक बार सी डी फोर करवाना पड़ता है। अगर सी डी फोर अच्छा चल रहा है तो व्यवस्थित रहता है। हम लोग क्या है कि बीच बीच में अगर कोई स्वस्थ भी है फिर भी हम उसका सी डी फोर करवाते हैं, ताकि ये देखते हैं कि लेवल अभी सही चल रहा है या नहीं चल रहा।
कम है या बढ़ा है।
फिर बीच बीच में वायरल लोड भी काउंट होता है उन लोगों का, तो वायरल लोड से पकड़ में आ जाता है कि किसका डाउन हो रहा है, किसका कम हो रहा है। उसका फिर उस हिसाब से अपॉर्चुनिटी इन्फेक्शन वाला जो ट्रीटमेंट होता है वो लोग करते हैं। करते
गवर्नमेंट की तरफ से क्या इनको सुविधाएं मिलती है जो एड्स के मरीज़ है, कुछ गरीब भी होते हैं जो छोटे ग्रामीण क्षेत्रों से भी आते हैं, बहुत छोटे तबके के लोग होते हैं, तो गवर्नमेंट के लिए क्या-क्या सुविधाएं करती है?
देखो, अभी यहाँ पर तो गवर्नमेंट की तरफ से तो अभी आप सिर्फ निःशुल्क दवाइयाँ दवाइयों का वितरण ही हो पा रहा है। आ, <clears throat> दूसरी कोई अभी सुविधा नहीं है, लेकिन एक सुविधा इनको गवर्नमेंट ने दे रखी है, काफ़ी सुविधाएँ दे रखी है लेकिन नहीं ले पाते हैं। जो गरीबी रेखा का राशन कार्ड वाला है, तो ये मरीज को जो बीपीएल का राशन कार्ड है ये बनाने के लिए फ्री कर दिया है, वो पात्रता है इनको।
चूँकि खरगोन में भी एक बात सामने आई कि एक परिवार ऐसा है जब महिला को HIV के बारे में जब पता चला तो उसके पति ने उसका सहयोग भी किया और रोज़ उसको एक फूल देने का जो है अभी सामने आई बात, तो क्या है उस परिवार की कहानी?
आ, उस परिवार की कहानी ये है कि जो पहले दो तीन साल पहले उस जेंट्स ने अपनी टेस्टिंग करवाई थी, उनका स्टेटस उनको पता चल गया था कि मेरा स्टेटस ये है। फिर उसने काफ़ी कोशिश करी अपनी वाइफ की जांच करवाने के लिए, लेकिन वो मेंटल मेंटली तरीके से वो तैयार नहीं हो पाई। तो उसने साल भर करीब करीब साल से डेढ़ साल तक उसने ट्राई किया अपनी वाइफ को उस टेस्ट के लिए तैयार किया, है ना, लेकिन वो हिम्मत नहीं जुटा पा रही थी महिला। तो वो महिला जो एक डेढ़ महीने, एक डेढ़ साल के बाद में वो फिर वो जेंट्स जो है मेरे पास आया और उन्होंने बोला कि साहब ऐसी ऐसी बात है, मेरे पास शायद जब फ्री हो गया था मैं, वो शायद बाहर से देख रहा था कि साहब जब फ्री हो तो मैं बात करूँ, तो उन्होंने बात की, तो मैंने कहा कि चलो ठीक है। अरे वो कैसे भी करके मना करके सेंटर तक लेके आ गया था, लेकिन सेंटर के अंदर वो महिला नहीं आ रही थी। तो फिर मैंने कहा कि ठीक है आप भेज दीजिएगा, मैं बात कर लूँगा। फिर उन्होंने उनको बुलाया मैंने, मैंने जब काउंसलिंग करी तो उन्होंने बोला कि उसके हस्बैंड ने पहले ही बता दिया कि यहाँ आने के वजह, यहाँ आने का बोला, जिसके कारण से तीन दिन से उन्होंने खाना नहीं खाया।
अच्छा।
हाँ, तो मैंने कहा कोई बात नहीं, आप भेज दीजिए, सब ठीक हो जाए। मैंने आ, अंदर बुलाया, उनको काउंसलिंग करी, करीब करीब मेरे को चालीस से पैंतालीस मिनट काउंसलिंग में लगा उसको। तो उसके बाद में महिला एकदम नॉर्मल हो गई काउंसलिंग के बाद में, और उन्होंने बोला ठीक है मैं टेस्ट करवाने के लिए तैयार हूँ, है ना। तो उन्होंने सैंपल दिया, सैंपल देने के बाद मैंने कहा ठीक है आप दस पंद्रह मिनट से आइए, आधे घंटे से आइए, हम देखते हैं क्या हो रहा है।
टेस्ट करके देखते हैं कि पॉजिटिव है नेगेटिव।
हाँ टेस्ट करते थे, हाँ नेगेटिव है। तो वो जैसे नीचे लेके गया, उसने महिला ने बोला कि एक काम करो, मुझे भूख लगी है, मुझे नाश्ता करना है। मतलब उस काउंसलिंग का इतना असर हुआ कि जिस जिस, जिस टेस्ट के लिए का सुन करके तीन दिन से उसने खाना नहीं खाया था, उसने नीचे जा कर के तुरंत बोला कि ठीक है मैं भूख लगी है, मेरे को नाश्ता करवा दीजिए।
बिल्कुल। तो मानसिक रूप से वो फ्री हो चुकी थी उस चीज़ को लेकर, जो उसके मन में डर था वो खत्म हो
हाँ एकदम फ्री हो गई थी वो, जो डर था वो ख़त्म हो गया था, और शायद मेंटली प्रिपेयर हो गई थी कि अगर ऐसा कुछ है तो भी ठीक है, मैं अपना दवाई गोली खा करके रह सकती हूँ। तो वो आ, वो ना उस महिला ने ऐसा बोला कि मुझे नाश्ता करवाइए, तो वो नाश्ता दिल दिलवा करके सीधा वो जेंट्स जो है उसकी खुशी का ठिकाना नहीं था।
बिल्कुल, उसको खुशी हुई कि आज उसकी पत्नी जिस चीज़ को लेके उसको डर था वो डर उसका ख़त्म हो चुका था और वो जांच भी करवाने को तैयार है और मतलब उसकी दवाई गोली भी कंटिन्यू अब शुरू करने के लिए, तो उसको खैर अच्छा ही लगेगा।
हाँ, उसको इतनी खुशी है, खत्म हो गया था। हाँ हाँ। तो आ, उसको इतनी खुशी हुई कि वहाँ वो उसको नाश्ता दिलवा करके सीधा मेरे पास दौड़ के आया, बोले साहब आपने मेरी और मेरे परिवार को बचा लिया, अन्यथा पता नहीं यहाँ से जाने के बाद क्या होता। पर आप एक ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने सिर्फ अपनी बातों से
बिल्कुल।
इतना बढ़िया काम किया कि मेरी वाइफ ने यहीं कहीं बोला कि नहीं मेरे को अभी खाना खिला दो, सिंपल जांच हो रही है, जो होगा तो देखा जाएगा।
बिल्कुल।
तो उस जेंट्स का जो उसका हस्बैंड है उसका भी खुशी का ठिकाना नहीं रहा और उस कई बार मेरे को बाद में भी मिलने को आया, मिल, मिलने आता आता था वो। हाँ, पारिवारिक स्थिति उनकी बहुत बढ़िया है, वो बहुत अच्छे से एक दूसरे का ख्याल रख रहे हैं और रह रहे हैं अभी।
आज उनके घर के परिवार की क्या स्थिति है, दोनों किस तरह जी रहे हैं? आज एक भी सामने आई थी कि वो रोज़ अपनी पत्नी को एक फूल गिफ्ट करता है इन सब चीज़ों को लेके कि वो खुश रहे हमेशा, क्या सच है?
देखो एक्चुअली ये जो आ, मैंने आपको जो कहानी बताई है ये एक अलग कहानी है, और जो फूल वाली जो है वो डिसकार्डेंट कपल है।
अच्छा, वो भी
डिसकार्डेंट कपल मतलब आ, मेल को नहीं है, फीमेल को है।
फीमेल को है। अच्छा अच्छा, हाँ, उस परिस्थिति में भी क्या संभावनाएं बनती हैं?
हाँ, वो वो क्या है कि वहाँ पर जो काउंसलिंग हुई, उस समय भी जो काउंसलिंग हुई, वो काउंसलिंग का ही नतीजा है जो दोनों के अलग अलग तरीके से काउंसलिंग करी, तो हस्बैंड को भी मेंटली प्रिपेयर किया और वाइफ को भी मेंटली प्रिपेयर किया। तो हस्बैंड भी इतना प्रिपेयर हो गया कि ठीक है जो भी है वो मेरी है।
दोनों ने उसको एक्सेप्ट किया, पति को अगर नहीं है तो उसने भी एक्सेप्ट किया कि
हाँ, एक्सेप्ट कर लिया और जो भी सावधानियां बरतनी है वो टोटल उन्होंने पूरी जानकारी ले ली और अभी कम से कम ये मान के चलो कि वो पाँच साल से साथ में रह रहे हैं और बहुत खुश है परिवार।
अब समय समय पे ट्रीटमेंट भी ले रहे हैं और पूरी जानकारी भी उनको मिलती जा रही है, समय समय पे उनको इलाज भी मिल रहा है, तो दोनों स्वस्थ है अभी।
हाँ, वो बिल्कुल बिना रुके निरंतरता के साथ अपनी ट्रीटमेंट ले रहे हैं।
ये उनके अंदर क्या भावना है कि पत्नी पत्नी को डेली एक फूल देकर उसको खुश रखना?
अब ये शायद उनका प्यार ही है जो इतना अच्छे से रहने के लिए उन्हें प्रेरित कर रहा है।
या अपन यूँ कहें कि अगर पत्नी को अगर ये HIV की जो बीमारी अगर उसको घेरा है तो पति के सामने वो डिमोटिवेट ना हो या फिर अंदर उसका डर ना हो या चिंता ना करे या परेशान ना हो, इस वजह से उसको हटाने के लिए शायद पति ने ये सब कुछ किया।
हम्म हम्म। ये वही है कि अगर मैं ज़रा सा भी कुछ मैंने कुछ बोला या थोड़ा सा भी मैंने अपने प्यार में या इसमें थोड़ी सी कमी की तो कहीं ऐसा ना लगे उसे कि शायद इस वजह से मुझे आ, हाँ मुझे इग्नोर कर रहे हैं या फिर कम हो गया हो, तो इस वजह से वो व्यक्ति अपने जो प्यार का लेवल है वो बना के रखा।
कमी की तो बीमारी की वजह से या प्यार कम हो गया हो। अच्छा, हम आज एड्स दिवस है तो हमारे जो खरगोन की जनता है, पूरे प्रदेश की जनता, उनको दिखाना चाहते हैं कि एड्स को किन किन चीज़ों से एड्स से बचाव किया जा सकता है।
एड्स से बचाव के लिए सबसे बड़ी बात तो यही है कि हमें जानकारी होना चाहिए कि एच I V AIDS कैसे होता है, क्योंकि एच I V AIDS अपने आप हमारे शरीर में नहीं आता है। इसे हम एक तरीके से बुलाते हैं कि आओ हमारे शरीर में, मतलब यदि अनप्रोटेक्टेड सेक्स, सेक्स हम यदि करते हैं, अनप्रोटेक्टेड सेक्स कोई करता है तो एच I V आएगी, मतलब हमने वहाँ गलती करी तो आए शरीर में। हमने नीडल सिरिंज यूज़ की या जहाँ पर भी हम गए तो हमने वहाँ ध्यान नहीं दिया और वो डबल यूज़ होकर के हमें लग गई, तो वहाँ भी हमने गलती करी, मतलब हमने बुलाया। ब्लड टेस्ट करवा, मतलब ब्लड ट्रांसफ्यूज़न हो रहा है और हमने ध्यान नहीं दिया। कई जगह ऐसा होता है, हो सकता है शायद नहीं जांच होती हो इन सब चीज़ों की और डायरेक्ट चढ़ा दे, तो वहाँ हमारी जिम्मेदारी बनती है, पब्लिक की भी हमारी भी जिम्मेदारी बनती है कि हम देखें कि रियल में ये टेस्टेड हो रहा है या नहीं हो रहा है। ये चीज़ें अगर हम ध्यान नहीं दे रहे और अगर हमको हुआ तो हमने बुलाया ना उसको हो करके, तो कुल मिलाकर के ये लगता है कि अगर हम अवेयर हों इस चीज़ से तो हम इससे बच सकते हैं। मतलब एच I V AIDS का ज्ञान ही बचाव है।
जैसे किसी को पता चलता है कि उसको एड्स है तो वो काफ़ी चिंता में और डर भी जाता है कि अब किसी को पता चलेगा तो मेरे बारे में क्या सोचेंगे। तो आप उनको क्या मैसेज देना चाहोगे कि वो अपने आप को मोटिवेट करें और ज़िंदगी को आम लोगों की तरह ही जिए, जैसे वो पहले जी रहे थे आज भी वो वैसे ही जिए। तो आप क्या कहना चाहोगे उन लोगों को जो आगे ना हो ये समस्या, अगर उन किसी को होती भी हो तो वो खुद अपने आप को मोटिवेट कर ले कि ये कोई बहुत बड़ी बीमारी नहीं है, लेकिन आम ज़िंदगी हम जी सकते हैं।
आ, ये आपने सही बोला कि बहुत बड़ी बीमारी नहीं है ये, आ, लेकिन ये बीमारी का खौफ इतना हो गया है, नहीं तो इसमें अगर आज कोई मान लीजिए अगर आज किसी को एच I V हुआ और कल वो मर जाए, ये पॉसिबल नहीं है। ये तो धीरे धीरे अपना काम करता है और अगर हम अपना स्टेटस जान लेते हैं, आज की थीम भी यही है कि नो your status, हाँ, तो यदि हम अपना एच I V का स्टेटस जान लेते हैं तो हम फ्री हो जाएंगे। और यदि आ, किसी कारणवश, किसी भी कारणवश यदि शरीर में एच I V है भी तो उसको घबराने की आवश्यकता नहीं है। उसके लिए ट्रीटमेंट गवर्नमेंट ने प्रोवाइड करवा रही है फ्री ऑफ कास्ट, तो उससे काफ़ी व्यवस्थित तरीके से ज़िंदगी जी जा सकती है। जिस तरीके से आम व्यक्ति जीता है उसी तरीके से वो भी जी सकता है और जी रहे हैं हमारे साथ।
HIV को लेकर दो ऐसी स्टोरी हमारे सामने आई है। हम आपको बताएं कि दो ऐसी स्टोरी जिसमें हम एक परिवार में तो पुरुष को HIV तो था ही, उसने अपना चेकअप भी कराया, पॉजिटिव निकला और उसके बाद में जब उसे ये पता चला कि शायद मेरी पत्नी को भी HIV होगा या हो सकता है, तो करीब एक या डेढ़ साल तक वो अपनी पत्नी से इस बारे में कहता रहा कि आप जांच कराएं, जांच कराएं, लेकिन पत्नी ना मन बना पा रही थी, ना हॉस्पिटल आने से इतना डर रही थी कि पता नहीं क्या होगा। लेकिन जैसे ही जब वो हॉस्पिटल पहुंची तो उसने यहाँ हॉस्पिटल में चौहान साहब से काउंसलिंग भी कराई और काउंसलिंग के बाद वो इतनी फ्री हुई कि आज उस बीमारी को लेके वो काफ़ी चिंता में थी, लेकिन आज वो बहुत खुश भी है और काफ़ी अपनी अच्छी लाइफ जी रहे। दोनों पति पत्नी खुश हैं, दोनों पत्नी पत्नी आपस में अच्छे से रह भी रहे हैं, टाइम टाइम पे अपनी ट्रीटमेंट भी ले रहे हैं, दवाइयाँ भी समय पे ले रहे हैं और बहुत अच्छे से जी। दूसरी एक स्टोरी हमारे सामने एक ऐसी आई जो एक HIV को लेके जिन लोगों के मन में नकारात्मकता बनती है, जो अगर पत्नी या पति या बच्चे या माता पिता को होती है तो लोग उनके बारे में गलत सोचते हैं। एक बहुत ही अच्छी कहानी हमारे सामने आई, हम आपको बताना चाहेंगे DIGIANA NEWS के माध्यम से। वो कहानी कुछ इस तरह है कि जब ये बात पत्नी पति को पता चला कि मेरी पत्नी को HIV है और उस पत्नी के दिल में बहुत ही निराशा और डर और काफ़ी दुखी मन उसका होने लगा कि अब पता नहीं मेरी ज़िंदगी में क्या होगा, क्योंकि चूँकि मुझे HIV हो गया है। लेकिन एक मिसाल कायम करने वाली कहानी सामने आई है कि जब पत्नी पति को पता चला कि मेरी पत्नी को HIV है और जब HIV टेस्ट कराने के लिए भी वो आए और टेस्ट के बाद में जब ये पता चला कि पॉजिटिव है, लेकिन पति ने अपनी पत्नी को इतना मोटिवेट किया, उसके अंदर इतनी खुशियाँ दी और अपनी पति को हमेशा खुश रखने के लिए पति रोज़ उसको एक गुलाब का फूल देता है, ताकि पत्नी को ये ना लगे कि मेरे HIV होने के बाद मेरे पति के दिल में मेरे मुझे लेकर प्यार कम हो चुका है या उनको लेकर परिवार में कहीं नकारात्मकता तो नहीं बनी या मेरे साथ घृणा जैसी संभावना तो नहीं हो रही, कोई मेरे से हीन भावना तो नहीं रख रहा है या परहेज जैसी, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। वो परिवार ने एक खरगोन ज़िले में मिसाल कायम की है। मैं सभी को उस कहानी के माध्यम से बताना चाहूँगा कि अगर आपको कहीं ऐसा लगता है कि किसी को HIV हो तो आप उसके साथ खुश रहिए और बहुत अच्छे से रहिए, उससे वही नॉर्मल तरीके से आप बात कीजिए, बल्कि उसको और ज़्यादा खुश रखने की कोशिश कीजिए ताकि वो उस संक्रमित बीमारी से लड़ने की शक्ति उसमें आ सके। अ, हम आपको एक बात बता दें कि एड्स कोई बहुत बड़ी बीमारी नहीं है, चूँकि टीबी और कैंसर जैसी हमने कई सारे एग्जाम्पल भी देखे हैं जहाँ लोग इन सारी बीमारियों से घिरते हैं और काफ़ी परेशान भी होते हैं, लेकिन वो ज़िंदगी में ऐसा बदलाव लाते हैं जिसके कारण वो बीमारी भी चली जाती है और वो खुश रहते हैं। क्योंकि हर बीमारी का वैसे कहा जाता है हर बीमारी का इलाज होता है खुश रहना और दूसरों को खुश रखना। हर बड़ी से बड़ी बीमारी को ऐसे ही ख़त्म किया जा सकता है। वैसे ही जो एड्स की बीमारी को लेके हमारे मन में एक डर होता है कि एड्स की बीमारी बहुत ज़्यादा बड़ी होती है, चूँकि हम बता दें आपको कि एड्स की बीमारी नहीं होती जैसे टीबी और कैंसर होता है, वैसी ही ये एड्स की बीमारी भी होती है। या इसको हम बीमारी का नाम नहीं दे सकते, एक, एक शुक्राणु संक्रमण है, ये एक जो कहते हैं वायरस है जिसको हम ख़त्म कर सकते हैं और आम लोगों की तरह खुश रहकर भी हम ज़िंदगी जी सकते हैं। हमको चौहान साहब ने ये भी बताया कि ज़रूरी नहीं है कि अगर किसी को HIV होता है तो उसके साथ परहेज करना या उसके साथ छुआछूत करना, उसके साथ खाना ना खाना या उसके साथ ना उठना बैठना या काम नहीं करना, ये सारी चीज़ें भी गलत है। क्योंकि अगर इंसानियत के नाते अगर हमें ये पता चलता है कि हमारे किसी पड़ोसी, रिश्तेदार या किसी को HIV होता है तो हमें उसके साथ वैसे ही नॉर्मली व्यवहार करना चाहिए, उसके साथ वैसे ही बैठकर खाना खाना चाहिए, उसके साथ वैसे ही खुश रहना चाहिए, ताकि वो उस बीमारी से अपना ध्यान हटाकर वो भी खुश रहे और हमारे साथ खुश रहे।
और इस बीमारी से वो लड़ सके, उसको बीमारी से लड़ने के लिए हिम्मत मिले। कैमरामैन दुर्गेश के साथ मैं Priyansh, DIGIANA news, Khargone.
Bureau report, DIGIANA news, Khargone.